Hello friends, welcome to my channel. और मैं आज जा रही हूँ अमलेश्वर, जहाँ नर्मदा नदी और ममलेश्वर एक और ज्योतिर्लिंग है। और वहाँ आपको टोटल मतलब एक सौ अस्सी किलोमीटर्स है। और आप लोगों को कैसे जाना है, यहाँ पे हम लोगों ने टैक्सी बुक, कैब बुक की हुई है। आप अपने बस से भी जा सकते हैं। चलिए देखते हैं फिर आगे।
Omkareshwar के लिए हम लोग निकल पड़े थे सुबह नौ बजे के आसपास कैब बुक करके। और आप लोग को बता दूं, आप लोगों को बस से जाना हो तो साढ़े आठ बजे की बस होती है, एसी नॉन एसी दोनों मिल जाती है। बहुत ईज़िली ट्रैवल हो जाती है ओमकारेश्वर के लिए अगर आप बस से कंफर्टेबल हैं तो बस भी जाती है। और ये घाटी वाली थोड़ी रूट पड़ते हैं, लेकिन इसमें आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप जब भी ओमकारेश्वर के लिए निकले ना तो सुबह जल्दी निकल जाएं, जिससे क्या है आपको भीड़ कम मिलेगी, जाम कम मिलेगा। तो हम जिस टाइम पे गए थे उस टाइम पे ग्यारह बारह बजे के आसपास हम लोग घाटी के पास पहुँचे थे, तो वहाँ पे हम लोगों को बहुत जाम मिला था। तो वहाँ से एक डेढ़ घंटा का रास्ता आपको और ज़्यादा हो जाता है, आपको दो से तीन घंटे लगेंगे ओमकारेश्वर पहुँचने के लिए। तो अगर आप जाम में फंस गए तो आपको और टाइम भी लग सकता है। तो आप ध्यान रखें जब भी आप ओमकारेश्वर जाएँ ना तो आप सुबह सुबह जल्दी वाली बस ले लें या फिर कैब बुक करें, तो सुबह सुबह जल्दी निकल जाएँ और वापसी में जल्दी आ जाए, जिससे कि आपको बहुत ही ईजी मतलब कम टाइम पे आप ट्रेवल कर पाएंगे। और यहाँ पे जाम लगा हुआ था, फाइनली हम लोग पहुँच गए।
तो फ्रेंड्स, हम पहुंच गए हैं ओमकारेश्वर और ये है नर्मदा नदी, आप लोग देख लीजिए। और यहाँ पे बोटिंग की सवारी करनी है, तो चलिए देखते हैं फिर।
हम लोग जब सुबह सुबह निकले थे तो पानी गिरने वाला मौसम था, लेकिन अभी नहीं है। ये जो है नर्मदा घाट है, यहाँ पे बोटिंग से आप क्या करना है, आपको ईस्ट से उस पार जाने पे आपको ओमकारेश्वर पड़ेगा और उसके बाद आपको ममलेश्वर आना रहता है। ममलेश्वर फिर शनिदेव का मंदिर भी यहाँ रास्ते में पड़ता है, वो आपको सारे दर्शन करने रहते हैं। तो यहाँ पे बोटिंग के लिए बहुत भीड़ है, आपको सवारी वाले में पचास रुपये से अराउंड मिल जाएंगे। और वो जो लास्ट में आपको बड़ी सी मंदिर दिख रही है वो ओमकारेश्वर मंदिर है। आपको इस नदी को पार करके बोट के थ्रू चले जाइए, या फिर अगर आप पैदल जाना चाहते हैं तो ये जो झूला या फिर ये जो पुल बना है उससे भी आप जा सकते हैं। और एक मार्ग और अभी अभी नया बना हुआ है, तो हम लोगों ने बोट से ही जाना पसंद किया। बोट से आपको पचास रुपये देने होंगे और आप पहुंच जाएंगे। तो चलिए थोड़ी मस्ती देख लेते हैं।
यहाँ का जो व्यू है ना वो बनारस काशी वाला व्यू है, जहाँ पे गंगा नदी पे आरती होती है और ऊंचे ऊंचे स्थान पे मंदिर और घर है ना, बिल्कुल वैसा वाला व्यू है। और ये बहुत रिलैक्सिंग फील करता है। मौसम भी बड़ा अच्छा था तो बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ। और हम पहुँच गए फाइनली मंदिर। इतनी भीड़ थी ना, इतनी भीड़ थी, अंदर तो फ़ोन से अलाउ नहीं है, बहुत ज़्यादा रश था, बहुत ही ज़्यादा रश। आपको यहाँ भी वी आई पी टिकट्स आपको महाराज लोग ले जा सकते हैं, आ, लेकिन वो भी पैसे आपको देने रहते हैं, आप दक्षिणा के तौर पे आप उन्हें देना रहता है। और यहाँ पे ये देखिए डिस्प्ले पे omkareshwar jyotirlinga का दर्शन कर लीजिए। और यहाँ पे आप लोगों को बहुत ही भीड़, बहुत ज़्यादा रश आप लोगों को इस तरीके से देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको ममलेश्वर, इसके बाद इसके बाद आप शनिदेव, वो सारी चीज़ें मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा, जिससे कि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और ये देखिए हम लोग वापसी में इस पुल से होकर आगे गए, जिससे कि हम लोगों ने पुल का भी व्यू मज़ा किया। और इसमें आपको दोनों तरीके से इतना शांत वातावरण है, बहुत ज़्यादा हवा चलती है। उसके बाद हम लोग ममलेश्वर पहुंच गए। आपको ममलेश्वर क्या बोलते हैं, नर्मदा घाटी के घाट के इसी साइड में मिलेगी, लेकिन आप सबसे पहले ओमकारेश्वर जाएं, उसके बाद ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग का दर्शन करें तो आप लोगों को ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो फ्रेंड्स कीप वॉचिंग, फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ। Okay, bye bye.